सभी किसान साथियों का एक बार फिर से Agro Darpan पर बहुत बहुत स्वागत है। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम इसबगोल की फसल के बारे में चर्चा करेंगे। इसबगोल की फसल आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये इसबगोल की फसल है जो ढाई महीने के लगभग की हो चुकी है और काफ़ी शानदार फसल दिख रही होगी आपको। इस फसल की ज़्यादा हाइट नहीं होती है, अभी आधे फीट के लगभग इसकी हाइट है और ये पूरी फसल है वो एक फीट से ज़्यादा नहीं होती है। तो फसल कई बार अच्छी होने के बावजूद इसमें पीलापन हो जाता है, जिससे फसल का जो उत्पादन होता है वो काफ़ी कम होता है और हमें मुनाफा नहीं हो पाता है। ये जैसे आप देख रहे हैं, अभी ये फसल ढाई महीने की हुई है और ढाई महीने की फसल होते ही इसमें सीटे निकलना शुरू होते हैं। तो ये पीलापन होने से इसमें जो सीटे होते हैं वे काफ़ी कम मात्रा में बनते हैं। काफ़ी कम मात्रा में बनने से सीधा सा इसका उत्पादन कम होता है। तो इसमें उत्पादन कम ना हो और पीलापन ना हो तो इसके लिए हमें सबसे पहले यही उपाय करना चाहिए कि जो हमारी फसल में हम सिंचाई करते हैं, सिंचाई हमें इसमें कम करनी है। सिंचाई ये फसल ज़्यादा नहीं मांगती है। सिंचाई आप हर पंद्रह या बीस दिन के बाद में कर सकते हैं, अगर आपकी ज़मीन रेतीली है और आप फव्वारे के द्वारा सिंचाई कर रहे हैं तो। लेकिन इसमें पानी एक जगह आपको ज़्यादा नहीं देना है, यानी जैसे फव्वारा चलाते हैं तो फव्वारा आपको एक जगह दो घंटे से ज़्यादा किसी भी हालत में नहीं चलाना है। और अगर आपके फसल में पीलापन हो रहा है तो अब आपको इसका उपाय ये है कि या तो आपने पहले से जब बुआई करते हैं तो बुआई के समय आपको इसमें सल्फर बेंटोनाइट डालना चाहिए। सल्फर बेंटोनाइट से फसल है वो पीली भी नहीं पड़ती है और इसके अलावा सर्दी में जब फसल में पाला पड़ने की संभावना रहती है तो पाला भी नहीं लगता है फसल को। अब जैसे आपने अगर सल्फर बेंटोनाइट नहीं दिया है फसल में, बुआई करते समय डीएपी के साथ में दिया जाता है, अगर आपने नहीं दिया तो आप घुलनशील सल्फर आता है उसका प्रयोग कर सकते हैं और वो डाल सकते हैं। इसके अलावा कई बार यूरिया देने से भी फसल में पीलापन दूर हो जाता है, तो आप दो बार हल्का हल्का यूरिया भी दे दे, दे ताकि फसल आपकी अच्छी हो सके। और अब जैसे कोई भी उपाय आपने नहीं किया है तो आप अब जैसे एनपीके डाल सकते हैं ताकि एनपीके से भी फसल काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो आप एनपीके उन्नीस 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 का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों की मात्रा फसल को मिल जाती है। और वैसे आपको इसमें बुआई से पहले गोबर खाद देनी चाहिए, क्योंकि गोबर खाद में सभी पोषक तत्व मौजूद होते हैं और उससे फसल है वो पीली नहीं पड़ती है। अगर आपने एक जगह ज़्यादा सिंचाई कर भी दी है तो भी फसल पीली नहीं पड़ती है। तो आप गोबर खाद भी अवश्य डालें ताकि फसल में उत्पादन अच्छा हो सके। देखिए अब इसमें सीटें निकलने शुरू हुए हैं। ये देखिए छोटे छोटे सीटें अब निकलने स्टार्ट हुए हैं और इस एक पौधे पर सत्तर अस्सी के लगभग सीटें आ जाते हैं। पूरी जो पौधा बनता है एक, अगर फसल अच्छी होती है तो।
और अन्यथा इस पर 10-20 सीटें भी आकर के रुक जाते हैं और फसल काफ़ी कम होती है उत्पादन। तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि फसल को पीली पड़ने ना दे। पीला पड़ते ही इसमें आप तुरंत या तो घुलनशील सल्फर डालें या आप यूरिया दे करके इसका निवारण कर सकते हैं, या आपको सिंचाई बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। और जैसे ही वापस सिंचाई की ज़्यादा मांग रहती है उसी समय आपको सिंचाई करनी है इसमें। तो इस तरह के उपायों से आप फसल को पीला होने से बचा सकते हैं। किसान साथियों, आज के वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद किसान साथियों।